दोस्तों, police verification certificate online कैसे बनाएं इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं, जिसे दोस्तों character certificate या फिर चरित्र प्रमाण पत्र भी कहते हैं। अब यह सर्टिफिकेट दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जब भी दोस्तों हमारा गवर्नमेंट जॉब लगता है तो हमसे दोस्तों यही सर्टिफिकेट मांगा जाता है। उसके साथ साथ अगर आप सीएससी सेंटर खोल रहे हैं, जनसेवा केंद्र खोल रहे हैं या फिर दोस्तों आधार सेंटर खोल रहे हैं तो भी दोस्तों यही सर्टिफिकेट आपसे मांगा जाता है। अब ये character certificate online कैसे बनता है इस video के अंदर दोस्तों मैं आपको लाइव प्रोसेस दिखाने वाला हूं। आप चाहे किसी भी स्टेट में रहते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। आसानी से दोस्तों आप ऑनलाइन ही police verification certificate, जिसे character certificate कहते हैं, उसे बनवा सकते हैं। तो पूरा प्रोसेस जानना चाहते हैं तो इस video को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस video को देखते रहो। दोस्तों police verification certificate यानी कि चरित्र प्रमाण पत्र बनाने के लिए सबसे पहले गूगल को ओपन कर लेना है। ये काम आप अपने मोबाइल फोन से या फिर लैपटॉप से भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सर्च करना है police verification certificate, इस प्रकार से आपको टाइप करना है। उसके बाद दोस्तों आपको स्पेस देना है और जिस राज्य का दोस्तों आप यह बनाना चाहते हैं उस राज्य का नाम टाइप करना है। जैसे कि यूपी का बनाना चाहते हैं तो यूपी लिखना है, महाराष्ट्र का बनाना चाहते हैं तो महाराष्ट्र लिखना है, बिहार का बनाना चाहते हैं तो बिहार लिखना है। फिलहाल हम यूपी का बना रहे हैं तो यहाँ पर police verification certificate यूपी हमने यहाँ पर टाइप कर दिया है। आप जिस स्टेट का बना रहे हैं उस स्टेट का नाम लास्ट में टाइप करना है और सर्च करना है। पहला जो लिंक आएगा दोस्तों यही मेन लिंक होगा, तो इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पे जैसे आप क्लिक करेंगे फिर आप अपने स्टेट के जो पुलिस का आधिकारिक वेबसाइट होता है वहां पर आ जाएंगे। यहां पर आपको सिटीजन सर्विसेज के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहां पर बहुत सारे सर्विस दिए गए हैं, तो आपको कैरेक्टर वेरिफिकेशन यहां पर दिया गया है, तो इसके ऊपर क्लिक कर देना है। फिर ओके करना है। जैसे आप ओके करेंगे आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे सर्विस दिए गए हैं जिसका आप यहाँ पर लाभ उठा सकते हैं। तो इस video में हम देखेंगे चरित्र प्रमाण पत्र हमें कैसे बनाना है, अनुरोध कैसे करना है, अप्लाई कैसे करना है, ठीक है। तो यही हमारा मेन फोकस है इस video के अंदर। तो सबसे पहले दोस्तों हमें क्या करना होगा, यहाँ पर एक नया अकाउंट बनाना है। तो यहाँ पर नया उपयोगकर्ता के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करते हैं आपके सामने रजिस्ट्रेशन फॉर्म आ जाता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें सबसे पहले आपको अपना फर्स्ट नेम यहाँ पर टाइप कर देना है। उसके बाद अगर आपका मिडल नेम है तो आप यहाँ पर मिडल नेम टाइप कर सकते हैं। लास्ट नेम है तो यहाँ पर आप अपना लास्ट नेम टाइप कर सकते हैं। आपको यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका जेंडर है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी टाइप कर देना है। यहाँ पर दोस्तों नीचे आपको अपना मोबाइल नंबर टाइप कर देना है, जो आपका लॉगिन आईडी रहेगा। यहाँ पर आपको अपना एक पासवर्ड बना लेना है। उसके बाद दोस्तों नीचे दोबारा से आपको अपना पासवर्ड डाल के कंफर्म कर लेना है आठ डिजिट का पासवर्ड रहेगा, तो आपको उसी हिसाब से यहाँ पर टाइप करना है। सब कुछ होने के बाद दोस्तों आपको सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट करेंगे जो आपका अकाउंट है वो यहाँ पर सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो अब आपको यहाँ पर सिंपली करना क्या है, ओके के बटन पर क्लिक करना है। आपको यहाँ पर अब लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए आपको अपना लॉगिन आईडी सबसे ऊपर यहाँ पर टाइप कर देना है, यानी कि मोबाइल नंबर टाइप करना है और जो आपने पासवर्ड बनाया है वो पासवर्ड यहाँ पर टाइप करना है और ये जो कैप्चा कोड दिया है इसे यहाँ पर आपको टाइप कर लेना है और लॉगिन के बटन पर क्लिक करके लॉगिन कर लेना है। जैसे आप लॉगिन करते हैं आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पर आपको पहला जो ऑप्शन दिया है जनहित, यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर तीसरे नंबर पर आ जाएगा चरित्र प्रमाण पत्र अनुरोध, इसके ऊपर क्लिक रखेंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। सबसे पहला है चरित्र प्रमाण पत्र अनुरोध जोड़े और यहाँ पर करेक्शन का भी दिया है, संशोधन यानी कि करेक्शन करने का। तो हमें सिंपली क्या करना है, ये जो जोड़े का है चरित्र प्रमाण पत्र अनुरोध जोड़े, इसके ऊपर क्लिक करना है। आपके सामने एक फॉर्म खुलकर आ जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब इस फॉर्म को दोस्तों आपको तीन स्टेप में फिलअप करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले स्टेप में दोस्तों आपको आवेदक का विवरण देना है, उसके बाद यहाँ पर आपको पता, फिर शपथ पत्र, ये तीन स्टेप यहाँ पर दिया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पर अनुरोध के लिए आपको सेलेक्ट करना होगा। दो ऑप्शन दिया है, एक है सामान्य और एक है ठेकेदार। अगर आप एक सामान्य नागरिक है तो सामान्य के ऊपर क्लिक करना है, ठेकेदार है तो ठेकेदार के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका जो फर्स्ट नेम है उसे यहाँ पर टाइप कर देना है। इस प्रकार से आप यहाँ पर देख सकते हैं। जो लास्ट नेम है वो आपको यहाँ पर टाइप कर लेना है, जो आपके डॉक्यूमेंट पर लास्ट नेम है, इस प्रकार से आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, मेल फीमेल जो भी है इस प्रकार से आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर दिया गया है इस सेवा के लागू करने के लिए प्रयोजन, यानी कि आप यह सर्टिफिकेट क्यों बनवाना चाह रहे हैं, इसके पीछे का क्या उद्देश्य है, उसके बारे में आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। ठीक है, आप अपने हिसाब से यहाँ पर टाइप कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आता है प्राप्त करने की विधि। आप ये सर्टिफिकेट कैसे प्राप्त करना चाहते हैं, डाक द्वारा, यानी कि पोस्ट ऑफिस से आपके घर पर यह सर्टिफिकेट आ जाए तो यहाँ पर आपको डाक द्वारा सेलेक्ट करना है, ये बेस्ट है, इसे ही आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अगला जो स्टेप दिया गया है, यानी कि यहाँ पर संबंध का प्रकार आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आप अपने पिताजी, माताजी या फिर किसी को भी यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर चलिए हम अपने पिताजी को सेलेक्ट कर लेते हैं। अब उनका जो नाम है दोस्तों वो यहाँ पर आपको टाइप करना है, जिसका भी आप सेलेक्ट करेंगे उनका नाम आपको यहाँ पर टाइप करना होगा, इस बात का ध्यान रखना। ठीक है, फिर नीचे आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक अपना फोटो अपलोड करना होगा। तो खोजे के ऊपर क्लिक करना है। इस प्रकार से एक पॉपअप आएगा तो चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके आपको अपना फोटो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जैसा कि आप देख सकते हैं साइज वगैरह सब कुछ यहाँ पर बताया गया है, किस फॉर्मेट में होना चाहिए, सब कुछ यहाँ पर मेंशन किया गया है। सब कुछ होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको टाइप कर देना है फोटो, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं।
उसके बाद नीचे आपको अपलोड करे के ऊपर क्लिक करना है, फिर आपका फोटो यहाँ पर अपलोड हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब इसे आपको यहाँ पर बंद करे के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपका फोटो आ चुका है। अब आपको सिंपली क्या करना है, नीचे आना है, कैलेंडर के ऊपर क्लिक करना है और अपना जो डेट ऑफ बर्थ है उसे यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। सबसे पहले आपको ईयर सेलेक्ट कर लेना है, फिर आप अपना मंथ सेलेक्ट कर लीजिए, फिर डेट इस प्रकार से आपको सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ पर बाकी सभी जो डिटेल है वो ऑटोमेटिक फिलअप हो जाता है, आपका उम्र कितना है, किस वर्ष में आपका जन्म हुआ, सब कुछ आ जाता है। ये सब कुछ फिलअप होने के बाद दोस्तों आपको नीचे देखने को मिलेगा कॉर्नर में जमा करें, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। आपके सामने दूसरा स्टेप आ जाएगा पता यानी कि एड्रेस डालने का, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना वर्तमान पता देना है, जिसमें दोस्तों आपको अपने गांव का, शहर का जो नाम है उसे यहाँ पर टाइप कर देना है। जो भी आपके नाम है वो आप यहाँ पर टाइप कर दीजिए, गांव, शहर, ठीक है, मोहल्ला, इस प्रकार से आपको टाइप करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो देश है वो ऑटोमेटिक सेलेक्ट रहेगा और उसके बाद जो स्टेट है वो भी यहाँ पर ऑटोमेटिक सेलेक्ट रहेगा, आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको अपना जिला सेलेक्ट कर लेना है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो भी आपका जिला है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। इस प्रकार से जिला को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको अपना पुलिस स्टेशन भी सेलेक्ट करना होगा, जो भी आपके नियर बाय पुलिस स्टेशन है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों आप इस एड्रेस पर कब से रह रहे हैं वो आपको यहाँ पर बताना है, कितने साल से आप यहाँ पर रह रहे हैं वो इस प्रकार से टाइप करना है, कितने महीने हो गए हैं वो आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। इस प्रकार से आप यहाँ पर देख सकते हैं। फिर अगर आपका यही एड्रेस दोस्तों परमानेंट एड्रेस है तो यहाँ पर हाँ के ऊपर आपको क्लिक करना है। हाँ के ऊपर क्लिक करेंगे आपका यही एड्रेस यहाँ नीचे भी आ जाएगा। अगर आपका कोई और है परमानेंट एड्रेस तो आपको सिंपली करना क्या है, इसे नहीं के ऊपर क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ पर अपना एड्रेस फिलअप कर देना है। सब कुछ इस प्रकार से आपको करना है, फिर जमा करे के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। आपके सामने दोस्तों लास्ट स्टेप आ जाएगा शपथ पत्र। अब यहाँ पर आपसे पूछा जाता है क्या आपका कोई आपराधिक रिकॉर्ड है या आपका या आपके परिवार के खिलाफ कोई आपराधिक कार्यवाही देश के किसी भी भाग में रिकॉर्ड है। यहाँ पर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो यहाँ पर हाँ या फिर नहीं में आपको जवाब देना है। अगर यहाँ पर दोस्तों आप हाँ सेलेक्ट करते हैं तो आपको उसके बारे में बताना होगा, जैसे कि यदि हाँ विवरण प्रदान करें, यानी कि अगर आप हाँ सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपको पूरा डिटेल देना होगा, क्या क्या है, कैसे कैसे, सब कुछ आपको बताना होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको पूछा जाता है कि जो आपने डिटेल दिया है वो सब कुछ सही है, तो आपको सिंपली करना क्या है, चेक बॉक्स के ऊपर क्लिक कर देना है, जैसा कि आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर जमा करे के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपका यहाँ पर चालान नंबर जनरेट हो जाता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो चालान नंबर है वो यहाँ पर जनरेट हो चुका है। आपको इसका एक स्क्रीनशॉट लेकर रख लेना है या फिर आप इसका एक फ़ोटो क्लिक करके भी रख सकते हैं। ये चालान नंबर बहुत ही काम का है तो इसे आपको खोना नहीं है। फिर नेक्स्ट करेंगे तो आप यहाँ पर दोस्तों पेमेंट पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको ई पेमेंट यानी कि ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए बोला जाता है, तो यहाँ पर आपको कुल पचास रुपए का पेमेंट करना होगा।
आप यहाँ पर देख सकते हैं। यानी कि police verification certificate बनाने के लिए आपको पचास रुपए का पेमेंट देना होगा। तो प्रोसीड के ऊपर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर प्रोसीड करते हैं, अब आपको अपना पेमेंट मेथड सिलेक्ट कर लेना है, कैसे आप यहाँ पर पेमेंट करना चाहते हैं। तो हम यूपीआई से पे करना चाहते हैं तो यूपीआई को सिलेक्ट करते हैं, फिर क्यूआर कोड को यहाँ पर स्कैन करके आपको पेमेंट कर देना है। जैसे दोस्तों आप पेमेंट करते हैं, आपका जो पेमेंट स्टेटस है वो यहाँ पर सक्सेस हो जाता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। एक बार दोस्तों आपका पेमेंट हो गया तो आपका सारा काम खत्म हो गया है। अब आपको वेट कर लेना है। जैसे दोस्तों आपका police verification certificate बन जाता है, फिर जो आपने एड्रेस दिया है उस एड्रेस पर दोस्तों आपको मतलब कि बाय पोस्ट भेज दिया जाएगा, या फिर जैसे आपने सेलेक्ट किया होगा वैसे दोस्तों आप कलेक्ट कर सकते हैं अपना police verification certificate. तो अगर आपको दोस्तों यह video pasand आया तो इस video को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, bye bye and take care.